कुछ कथित लिककों और कलाकारों ने जिस प्रकार से अब भारत बिरोधी स्वर ही उठाना शुरू किया है दुरभागे से उस स्वर के साथ सारुक खान जैसे लोगों के भी स्वर मिले हैं और ये पहली बार नहीं हो रहा है इससे पहले भी इस प्रकार की हरकतें उनके द्वारा हुई है सारुक खान को इस बात को या राद रखना चाहिए कि अगर इस देश का बहुत संकिक समाच उनकी फिल्मों का बहिसकार कर देगा तो एक आम मुसलमान की तरह उनको भी सड़कों भी भठकना पड़ेगा मुद्दों पर तथ्यों पर बात होनी चाहिए भारत के अंतराश्टे च्छवी को खराब करने की जो अंतराश्टे साजिसे हो रही है उस साजिस से सब को बचना चाहिए और अगर कोई इस प्रकार की साजिस किसी बेक्ति या किसी पार्टी को निसाना बनाने के लिए पुरे देश को या बोसंग्यक समाज को दुनिया का सबसे सहिश्ण समाज कोई है तो हिंदू समाज है उस हिंदु समाज को बदनाम करने के लिए कोई इस प्रकार के खड़ेंतरों में सामिल है तो उसकी सामुएक निंदा होनी चाहिए उसका सामुएक बहिसकार भी होना चाहिए पाक आतंकी मुंबई बलास्टम के आरूपी है अगर आज पाकिस्तान आ सकते हैं निमंतर देखा लोग हम भी इसका स्वागत करेंगे कि यह लोग जाएं कम से कम भारत को बदनाम करने वाली लोग अपनी वास्तिवक्ता और अपनी आवकात को भी समझेंगे एक बार जामा मस्जिद के इमाम ने पाकिस्तान जाकर के देखा था जब कुत्तों की तरह इसको दुटकारा गया था वास से तो उसी प्रकार से यह हाल इनको भी होंगे आतंकी ऐसा कह रहा है मैं कह रहा हूँ न चाहिए यह लोग आतंकी भासा ही यहां बोल लाए है